नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो कल की आधी अधूरी क्लास रह गई थी उसके आगे के क्वेश्चन और आंसर के बारे में बात करेंगे। जैसा कि मैंने आप लोगों को कल बताया था, हिंदी के टॉप लेवल के 50 क्वेश्चन हैं, ये आपके आने में, आपके एग्जाम में आने के पूरे चांसेज हैं इनमें से क्वेश्चन में से। तो वो कुछ प्रॉब्लम की वजह से सिर्फ मैं कल आप लोगों को 23 क्वेश्चन और यानी कि क्वेश्चन का आंसर बता पाया था, यानी क्वेश्चन आंसर, ठीक है, 23 कुछ प्रॉब्लम आ गई थी तो मैंने क्लास वहीं पे स्टॉप कर दी थी। तो आगे की जो 24 से क्लास है 50 तक, वो आज हम आप लोगों को बताने वाले हैं। वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहेगा। मोस्ट और टॉप लेवल के क्वेश्चन है। अगर कल वाली और आप ये वीडियो देख लेंगे तो सात से आठ नंबर के आप लोगों के क्वेश्चन में जो एग्जाम में पूछे जाएंगे वो क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो आज हम स्टार्ट करेंगे कितने से, 24 नंबर क्वेश्चन से, ठीक है। तो 24 नंबर चलिए हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है, आज की इस वीडियो का। तो 23 मैंने यहाँ पर स्टॉप कर दिया था, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं 24 नंबर क्वेश्चन की ओर। 20 जो कि मैंने तुलसीदास से संबंधित आप लोगों को बताया था क्वेश्चन। 24 नंबर आप लोग क्वेश्चन पढ़िए कि तुलसीदास के पिता का क्या नाम था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। ऑप्शन मिल जाएगा Devdutt, B number Atmaram Dubey, C number है सखाराम दुबे, डी नंबर है इनमें से कोई नहीं। तो तुलसीदास जी के जो पिता का जो नाम था वो क्या था? तो राइट आंसर मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ, याद रखिएगा, तुलसीदास जी के पिता का नाम आत्माराम दुबे था, याद रखिएगा, टॉप लेवल का क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है कि तुलसीदास के माता का क्या नाम था? आपको ऑप्शन दे दिए गए हैं रत्नावली, विधोत्मा, दयावंती, हुलसी। तो तुलसीदास जी की जो माता थी उनका जो नाम था हुलसी देवी था, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर, याद रखिएगा। पिताजी का नाम आत्माराम दुबे, माता का नाम हुलसी, ठीक है। अगला प्रश्न है कि तुलसी के पत्नी का क्या नाम था? रत्नावली, गंगा, हुलसी, सुनीता। तो ये जो ऑप्शन दिए गए इनमें से जो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा तुलसीदास जी की जो पत्नी थी, ठीक है, उनका जो नाम था वो था रत्नावली। क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा, ठीक है, याद रखिए, रत्नावली पत्नी थी, ठीक है। अगला प्रश्न है कि तुलसी के दीक्षा गुरु कौन थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये क्वेश्चन आप लोगों को याद करना चाहिए। शिक्षा और दीक्षा, इनके शिक्षा देने वाले अलग थे, दीक्षा देने वाले अलग थे, तो दो का भी थे और दो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं अधिकतर, ठीक है, शिक्षा और दीक्षा गुरु। तुलसीदास जी के जो दीक्षा गुरु थे, याद रखिएगा, वो, ठीक है, नरिहर नंद थे, ठीक है, नरिहर नंद, यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, याद रखिएगा, नरिहर नंद। अगला प्रश्न है कि तुलसीदास जी के शिक्षा गुरु कौन थे? अभी दीक्षा गुरु नरहर नंद दास जी थे और तुलसीदास जी के जो शिक्षा गुरु थे वो कौन थे? क्वेश्चन का तो राइट आंसर हो जाएगा, हो जाएगा शेष सनातन, ठीक है, सी नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। ओके, शिक्षा गुरु शेष सनातन और जो दीक्षा गुरु थे वो हरिहर नंद दास थे, ठीक है, याद रखिएगा। यहाँ पर आपने देखा ये क्वेश्चन का आंसर, ठीक है, कि नरिहर नंद जी थे। अगला प्रश्न है शिक्षा दीक्षा गुरु के बाद जो प्रश्न है वो हम देखते हैं कौन सा है, ठीक है, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि तुलसीदास जी की मृत्यु कब हुई थी, यानी कि इनका जो देहवासन या फिर इनकी जो निधन है वो किस सन में हुई थी? तो इनके निधन और जन्म के बहुत सारे मतभेद है, इसको मैंने आप लोगों को बताया ही। तो तुलसीदास जी को जो देहासन या इनका निधन हुआ था वो हुआ था सन 1623 में, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा बी नंबर, याद रखिएगा 1623 में। इनके कंफ्यूजन है क्योंकि बहुत सारे कवि हों, बहुत सारे के अलग अलग मतभेद हैं, तो जहां तक मुझे रिसर्च मिला वो 1623 से, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आप लोगों को क्या लगता है इनका जो देहांत है और फिर निधन कब हुआ था, कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि आपके पाठ्यक्रम में मानस का कौन सा कांड संकलित है? ऑप्शन है बालकांड, लंका कांड, सुंदरकांड, अरण्यकांड। तो आपके पाठ्यक्रम यानी कि जो बीए के छात्र जिनका फ़र्स्ट ईयर है, ठीक है, उनमें जो आ, मानस है, ठीक है, वो कांड है, उसमें कौन सा मानस का कौन सा कांड संकलित है? बालकांड या लंका कांड या सुंदरकांड या अरण्यकांड। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बालकांड, ए नंबर, ठीक है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि भैरवे, ठीक है, भैरवे रामायण में कुल कितने छंद हैं? पच्चीस, उनसठ, पैंतालीस, पचास। तो बारहवें, ठीक है, भैरवे रामायण में जो छंदों की जो संख्या है वो है फिफ्टी नाइन यानी कि उनसठ, याद रखिएगा, ठीक है, बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि तुलसीदास किस शासक के समकालीन माने जाते हैं? बाबर के, अकबर के, शाहजहां के, बीरबल के। तो तुलसीदास जी जो हैं, ठीक है, जो थे वो माने जाते हैं अकबर के समकालीन, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा बी नंबर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा एक ज्योतिष ग्रंथ है? विनय पत्रिका, भैरव रामायण, रमज्ञा प्रश्न, पार्वती मंगल। ध्यान दीजिएगा ज्योतिषी ग्रंथ कौन सा है इसमें से, तो वो है रामाज्ञा, ठीक है, रामाज्ञा प्रश्न, याद रखिएगा इनकी जो ज्योतिष ग्रंथ है वो रामाज्ञा प्रश्न है, ठीक है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन कि कवितावली किसकी कृत है? तो सिंपल सा क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा जो तुलसीदास जी की ही कवितावली कृत है या इनकी रचना है, याद रखिएगा, ठीक है, बी नंबर राइट आंसर। अगला प्रश्न है कि रामचरित मानस का पांचवा कांड कौन सा है? उत्तर कांड है, अयोध्या कांड है, लंका कांड है, सुंदर कांड है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, याद रखिएगा। तो रामचरित का जो रामचरित मानस उसका जो पांचवा कांड है वो सुंदर कांड है, याद रखिएगा। रामचरित मानस का पांचवा कांड सुंदर कांड है, इसलिए राइट आंसर हम सेलेक्ट करेंगे डी नंबर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि रामचरित मानस की प्रथम टीका किसने लिखी? शिव नारायण दास जी ने, जगत नारायण दास जी ने, रामचरण दास जी ने, गुरु शरण दास जी ने। तो रामचरित मानस की जो प्रथम टीका है, ठीक है, याद रखिएगा, प्रथम जो टीका है वो रामचरण दास के द्वारा, ठीक है, लिखी गई, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर, याद रखिएगा, मोस्ट और टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ओके।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक बनी रहिएगा, स्किप मत करिएगा, अदरवाइज हो सकता है कि जो मैं क्वेश्चन आपको बताऊं वहां पर स्किप कर जाए, वही आपके एग्जाम में आ जाए, तो ऐसी गलती मत करिएगा, ठीक है। हम आप लोगों को वही सारे क्वेश्चन और वही सारी तैयारी कराते हैं जिसमें चांसेस रहते हैं क्वेश्चन के आपके एग्जाम में आने के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कवितावली हनुमान बाहुक समेत, ध्यान दीजिएगा, कवितावली हन, हनुमान बाहुक समेत की रचना कब हुई है? उन्नीस सॉरी सोलह सौ पचास में, सोलह सौ इकतीस में, पंद्रह सौ साठ में और सोलह सौ इक्कीस में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, जो थर्टी सेवन क्वेश्चन है उसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, वो हो जाएगा सोलह सौ इकतीस, ठीक है। संवत सोलह सौ इकतीस में कवितावली की रचना हुई थी, ठीक है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि तुलसीदास किस संप्रदाय से प्रभावित थे? शैव से, श्री संप्रदाय से, ठीक है, अस्मृत, ठीक है, अस्मृत संप्रदाय से, ठीक है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो तुलसीदास जी थे, ठीक है, याद रखिएगा, तुलसीदास जी जो प्रभावित थे वो श्री संप्रदाय से प्रभावित थे, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, श्री संप्रदाय से प्रभावित थे तुलसीदास जी, ठीक है। अगला प्रश्न है कि शिव सिंह सेंगर ने तुलसी का जन्म कहाँ माना है? तो आप लोगों ने देखा कुछ बेनी माधव हैं, हजारी प्रसाद जी हैं, वो सब अलग अलग माने हैं, कोई माना इनका एटा में, कोई माना इनका राजापुर बांदा जिले में। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन आ रहा है कि शिव सिंह सेंगर ने इनका जो जन्म है वो माना है, ठीक है, याद रखिएगा, राजापुर बांदा में, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। अगला प्रश्न है कि अफचर्म मह ममता में जैसी प्रीत पंक्ति तुलसी के लिए किसने लिखी है? याद रखिएगा, आपके एग्जाम में आने के बहुत सारे चांसेस क्वेश्चन के। अफ्त चर्म मह ममता में जैसी प्रीत, ये जो है तुलसीदास जी के लिए जो लिखी थी वो लिखी थी रत्नावली जी ने लिखा था, यानी इनकी पत्नी ही जी इनके लिए लिखी थी, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। ओके, याद रखिएगा, पद्मावती, सॉरी सॉरी क्वेश्चन का राइट आंसर थोड़ा डाउट हो गया, यहाँ पर रत्नावली होना चाहिए तो मैंने ए टिक कर दिया, सी नंबर होगा, ठीक है, इनकी पत्नी ने रत्नावली ने कहा था, यानी सी नंबर, ठीक है। अगला प्रश्न है कि तुलसीदास को बुद्धदेव के बाद सबसे बड़ा लोकनायक किसने कहा? सूरदास जी ने, श्यामदास जी ने, या फिर ग्रियर्सन ने, या फिर स्मिथ ने? तो तुलसीदास जी को बुद्धदेव के बाद सबसे बड़ा जो लोकनायक है वो किसने कहा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा हो जाएगा ग्रियर्सन। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, ग्रे, ठीक है, ग्रियर्सन, ठीक है, ग्रियर्सन।
ओके, अगला प्रश्न है कि कृष्ण कृष्ण गीतावली में कितने छंद हैं? अस्सी, साठ, इक्यावन, इकसठ। तो जो कृष्ण गीतावली में जो छंदों की संख्या है वो इकसठ है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी एच। यहाँ पर टाइप करने में थोड़ा वो हो गया है, तो डी के बाद ई एफ एच आ गया है, तो समझ लीजिएगा, ठीक है, इकसठ होती है, आप ये याद रखिएगा, ठीक है, इकसठ। अगला प्रश्न है कि दोहावली किसकी कृति है? तो सिंपल सा क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, इसमें टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। दोहावली, कवितावली, ठीक है, ये सब जो कृतियां हैं वो श्री तुलसीदास जी की ही हैं, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा रूपक, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, निम्न में से कौन सा रूपक तुलसी साहित्य का सबसे बड़ा रूपक है? यज्ञ रूपक, मान रूपक, ठीक है, मान रूपक, रथ रूपक या इनमें से सभी। तो निम्न में से जो तुलसीदास, ठीक है, साहित्य का जो सबसे बड़ा रूपक है, ठीक है, याद रखिएगा, वो है मान रूपक। बी नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, हम सिलेक्ट करेंगे बी पे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कविता करके तुलसी ना लसे पंक्ति के विषय में किसने, यानी कि पंक्ति के विषय में किसने कही है या फिर किसने कही है, ठीक है। कविता करके तुलसी ना लफे पंक्ति के विषय में किसने कही है? तो निराला ने, पंत ने, राम कुमार ने, वर्मा में, ठीक है, वर्मा जी ने और राम कुमार वर्मा और हरि औध जी ने, ठीक है। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, 45 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा हरि औध जी ने कही थी, ठीक है, इस पंक्ति के विषय में, याद रखिएगा, डी नंबर राइट आंसर। अगला प्रश्न है कि तुलसीदास को किसने अनुप्रास का बादशाह का टॉप लेवल और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये एग्जाम में पिछले कई सालों में, जैसे 10 साल से पेपर हो रहे हैं, मान लीजिए 10 साल से, ठीक है, तो 10 सालों में ये कम से कम 7 बार पूछा जा चुका है, 7 बार एग्जाम में, 10 बार हुए तो जिसमें से 7 बार ये क्वेश्चन पूछा गया, तो याद रखिएगा तुलसीदास को किसने अनुप्रास का बादशाह कहा है, ठीक है, तो इसलिए टॉप लेवल का है क्वेश्चन। ऑप्शन मिल गया रामचंद्र शुक्ल, अकबर, डॉक्टर उदयभान सिंह, डॉक्टर रामविलास शर्मा, ठीक है। तो जो 26 नंबर क्वेश्चन उसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा रामचंद्र शुक्ल जी ने तुलसीदास को अनुप्रास का बादशाह कहा है। राइट आंसर सेलेक्ट करेंगे ए नंबर। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि तुलसीदास किस भक्त शाखा के प्रतिनिधि कवि हैं? ये तो टॉप लेवल का क्वेश्चन है ही, महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपके एग्जाम में ये भी आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। राम भक्ति शाखा के प्रमुख कवि हैं या प्रतिनिधि हैं, ठीक है, प्रतिनिधि हैं, या फिर कृष्ण भक्ति के प्रतिनिधि कवि हैं, या दोनों के, इनमें से कोई नहीं। तो तुलसीदास जी जो हैं, ठीक है, याद रखिएगा, तुलसीदास जी जो हैं वो राम भक्ति शाखा के प्रतिनिधि कवि हैं या फिर राम भक्त शाखा के कवि हैं, याद रखिएगा राम भक्त, ठीक है।
ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कौन सा है। लिखा है कि तुलसीदास की गीतावली किस कवि की रचना से प्रभावित है? तुलसीदास की जो गीतावली कृति है या इनकी जो रचना है वह किस कवि की रचना से प्रभावित है? केशवदास की, रहीम दास की, सूरदास की, कबीर दास की। तो जो 48 नंबर क्वेश्चन है, 48 नंबर, उसका राइट आंसर हो जाएगा सूरदास। ठीक है, इनकी रचना से प्रभावित है, याद रखिएगा। सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि बंदो मुनिपद कंज भवानी जह निर्मोह में कौन में कौन सा अलंकार है? यमक, उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा। तो बंदो मुनिपद कंज भवानी जह निर्मोह में जो अलंकार है, ठीक है, याद रखिएगा, वो है रूपक। ठीक है, यहाँ पर उनका रूप उनको दिया गया है। ठीक है, बंदो मुनि कंज भवानी जय निर्मोह में। इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा क्या? सी नंबर, रूपक, याद रखिएगा, रूपक अलंकार इसमें है, इस पंक्ति में। राइट आंसर सी हो जाएगा। ओके, अगला प्रश्न है कि तुलसीदास जी का जन्म कब हुआ था? हालांकि क्वेश्चन ऊपर होना चाहिए, लेकिन तो कोई बात नहीं, आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि कभी कभार क्वेश्चन आगे पीछे हो जाएंगे तो उस पर आप लोग ध्यान न दीजिएगा। राइट आंसर क्या है, क्वेश्चन क्या कह रहा है, उसका मतलब समझिएगा बस। तो तुलसीदास का जो जन्म है, ठीक है, वो सन 1532 में हुआ था। यानी इनके जन्म के बहुत सारे मतभेद हैं, अलग अलग कभी अभी अलग अलग लेखक के अनुसार, जैसे जन्म स्थान के मतभेद अलग अलग, उसी तरह इनके जन्म तिथि के और सन के भी बहुत सारे मतभेद हैं, और इनके देहावसान के, इनके निधन के भी बहुत सारे मतभेद हैं। तो जहाँ तक रिसर्च में आया है वहाँ तक तुलसीदास जी का जो जन्म है वो 1532 में हुआ था। अगर आप लोगों को क्या लगता है क्वेश्चन सही है या गलत है, आप लोगों के अनुसार क्या है, कमेंट सेक्शन आपके लिए खाली है, वहाँ पर इसका आंसर आप लोग बताइएगा। आपको वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक करिएगा। पूरे 50 क्वेश्चन हो गए, कोई क्वेश्चन कोई सुझाव तो कमेंट खाली है, और भी इसी तरह क्वेश्चन चाहिए, कौन सब्जेक्ट के चाहिए, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।